ठंड का सितम थमने का नाम नहीं ले रहा। दिन प्रतिदिन ठंड में बढ़ोतरी हो रही है। उत्तरी और पश्चिम उत्तरी हवाएं पहाड़ों से बर्फीली हवाएं लेकर मैदान की ओर आ रही हैं। तटीय इलाकों को छोड़कर देश भर में सर्द हवाएं चल रही हैं। ठंड के साथ कोहरा भी कहर मचा रहा है। आलम यह है कि वाहनों के पहिए थम गए हैं। सड़कों पर वाहन रेंगते हुए नजर आ रहे हैं। लोग अलाव का सहारा ले रहे हैं। जानकारों का कहना है कि कोहरे को लेकर घरों से बहुत जरूरी काम होने पर ही निकलना चाहिए। बढ़ते कोहरे के कारण हादसों में भी बढ़ोतरी हुई है। मिनिमम टेम्परेचर में पाँच से सात डिग्री तक की कमी ने देश की दो तिहाई आबादी को ठिठुरा दिया है। हरियाणा का रेवाड़ी 1.5 और नारनौल 1.8 डिग्री तापमान के साथ देश के मैदानी इलाकों में सबसे ठंडे रहे। यह सामान्य से तीन डिग्री कम तापमान है। अंबाला में दिन का तापमान सामान्य से पांच डिग्री नीचे 13.2 डिग्री दर्ज किया गया। सुबह के समय गहरी धुंध रही। मध्य प्रदेश के 11 जिलों में शीतलहर चल रही है। दिल्ली में पारा दो डिग्री पर पहुंच गया। यह शिमला और मसूरी से भी ज्यादा सर्द हो गया है। आपको बता दें कि श्रीनगर में बीती रात तापमान माइनस आठ पॉइंट चार डिग्री पर पहुंच गया। ऐसा यहां उन्नीस सौ पचानवे के बाद हुआ है। उत्तर पश्चिमी भारत के राज्यों के कई शहरों में भी सुबह तापमान तीन डिग्री से कम रहा। यहां यह भी बता दें कि लद्दाख के द्रास में गुरुवार को तापमान माइनस अट्ठाईस पॉइंट दो डिग्री दर्ज किया गया था, जबकि पांच पॉइंट नौ डिग्री के साथ जम्मू और चार पॉइंट आठ डिग्री के साथ कटरा में भी जबरदस्त ठंड रही। भिवानी और रोहतक में विजिबिलिटी 25 मीटर रह गई। राजस्थान में दिन भर शीतलहर चली। सुबह 10 बजे तक कोहरा छाया रहा। मौसम में आए बदलाव से मैक्सिमम टेम्परेचर 24 घंटे के अंदर ही 10.5 डिग्री गिरकर 12.5 डिग्री पर आ गया। हालांकि रात में बादल छा जाने से मिनिमम टेम्परेचर में 5.3 डिग्री की बढ़ोतरी दर्ज की गई और ये 5.5 डिग्री दर्ज किया गया। पंजाब में शीतलहर से रातें तो सर्द हैं ही, अब दिन का पारा भी गिरने का रिकॉर्ड टूट रहा है। यहां 17 साल बाद फिर से दिन में मैक्सिमम 11 से 13 डिग्री तक रिकॉर्ड हुआ, जो सामान्य से 6 डिग्री की बड़ी गिरावट पर है। इससे पहले 2003 में 14 जनवरी को मैक्सिमम पारा 11 से 12 डिग्री रिकॉर्ड हुआ था। बिना बारिश के दिन के मैक्सिमम टेम्परेचर में गिरावट दर्ज हुई है। मध्य प्रदेश में सर्द हवाओं ने फिर से मुश्किलें बढ़ा दी हैं। उमरिया सबसे ठंडा रहा। यहाँ रात का तापमान 2.3 डिग्री दर्ज हुआ। ग्वालियर, उमरिया, नौगांव, दतिया, रतलाम, खजुराहो, जबलपुर, रीवा, बालाघाट, सिवनी और सतना में शीतलहर चली। प्रदेश के हिल स्टेशन पचमढ़ी में तापमान 4 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया।
उत्तर पश्चिम से आने वाली बर्फीली हवाओं के असर से पटना सहित बिहार के सभी हिस्सों में तापमान में गिरावट दर्ज की गई। मौसम विभाग के मुताबिक अगले 24 घंटे में रात के साथ ही दिन के तापमान में 2 से 3 डिग्री की गिरावट होगी। पटना में मैक्सिमम टेम्परेचर 17.6 और मिनिमम 8.7 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। शुक्रवार को मिनिमम टेम्परेचर 8 डिग्री रहने का अनुमान है। उत्तर से आ रही हवाओं से सरगुजा और बिलासपुर संभाग का बड़ा हिस्सा कड़ाके की सर्दी की चपेट में आ गया है। सरगुजा में कई जगह घना कोहरा नजर आने लगा है। राजधानी रायपुर में भी दो दिन में पारा 6 डिग्री गिरकर 14 के करीब पहुंच गया और ठंड महसूस हो रही है। शहर के आउटर में फिर कोहरा और धुंध नजर आने लगी है। उत्तरी छत्तीसगढ़ में जशपुर, कोरिया और बलरामपुर जिले शीतलहर की चपेट में है। वहां रात का तापमान फिर 4 से 5 डिग्री के बीच आ गया है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
जंगम आयुर्वेदा, जिसने बरसों से आपका भरोसा जीता, बना आपकी जिंदगी का हिस्सा। अब जंगम आयुर्वेदा आपके लिए लाए हैं शुद्ध जड़ी बूटियों से बनाए गए खास योग किट, जिनमें शुगर के लिए जंगम डी रस योग किट, जोड़ों के जिद्दी दर्द के लिए जंगम जॉइंट पेन किट, महिलाओं में मासिक धर्म संबंधित समस्याओं के लिए जंगम स्वर्ण कलश नारी योग किट, बवासीर के लिए जंगम पाइलो किट, बेहतर पाचन के लिए जंगम पाचक रस किट, थायराइड के लिए जंगम थायरो किट, जटिल सोराइसिस के लिए जंगम सोरांत किट, पुरुषों की दुर्बलता ठीक करने में सहायक जंगम स्वर्ण कलश योग किट के साथ साथ और भी अद्भुत औषधियां। इन सभी औषधियों के लिए हमारे सभी सम्माननीय वैद्य, डॉक्टर्स और प्रैक्टिशनर्स व मार्केटिंग एजेंसीज संपर्क करें। Jangam Ayurveda, Nilokheri, district Karnal, Haryana. Mobile number nine eight one seven zero nine eight one eight zero.